आज की यह वीडियो BA 5th Semester के छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। जिन भी छात्रों की परीक्षा इंग्लिश फर्स्ट पेपर की यानी कि इंग्लिश के प्रथम प्रश्न पत्र की होने वाली है, उनको वीडियो को पूरा जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो आपके एग्जाम के नजरिए से महत्वपूर्ण है। और इस वीडियो में क्वेश्चन एंड आंसर दोनों इंक्लूडेड हैं, तो ध्यान से सुनेंगे और ध्यान से समझेंगे कि क्वेश्चन को। तो चलिए देख लेते हैं। पहले यहाँ पर आपका जो बीए है वो थर्ड ईयर है यानी कि तृतीय वर्ष है, सेमेस्टर आपका पंचम है यानी कि फिफ्थ सेमेस्टर है, और सब्जेक्ट आपका इंग्लिश है, और प्रश्न पत्र का नाम है classical literature and history of English literature. ठीक है, तो पहले आप ध्यान से सुन लीजिए। फिफ्थ सेमेस्टर में पर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, आप सभी को मालूम इंग्लिश के भी दो होंगे। तो आज की इस वीडियो में प्रथम प्रश्न यानी कि फर्स्ट पेपर से जुड़े क्वेश्चन और आंसर होंगे इस वीडियो में, जिसका नाम है classical literature and history of English literature. इसका मतलब होता है कि क्लासिकल लिटरेचर का मतलब होता है शास्त्रीय साहित्य, ठीक है, और इंग्लिश लिटरेचर का मतलब होता है अंग्रेजी साहित्य, ठीक है। तो कुल मिला के क्लासिकल यानी कि शास्त्रीय साहित्य और अंग्रेजी साहित्य का इतिहास, इसी से संबंधित क्वेश्चन इस वीडियो में होंगे, तो ध्यान से इस वीडियो को देखते रहिएगा। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। पहला प्रश्न है कि व्हाट इज, ध्यान से सुनेंगे, what is feminism. What is feminism मतलब कि फेमिनिज्म क्या है, यानी कि फेमिनिज्म का हिंदी में मतलब होता है, फेमिनिज्म का मतलब होता है नारीवाद, ठीक है, यानी कि नारीवाद क्या है, हु आर दी, ठीक है, who are its chief exponents, ठीक है, यानी कि इसके प्रमुख प्रतिपादक कौन हैं, ठीक है, व्हाट इज ठीक है, फेमिनिज्म, ठीक है, और मतलब कि कह रहा है कि फेमिनिज्म यानी कि नारीवाद क्या है और इसके जो मुख्य हैं, ठीक है, प्रमुख प्रतिपादक है वो कौन है, ठीक है। तो आपको उत्तर आपके समस्त प्रस्तुत है, ध्यान से इसका उत्तर पढ़ लेंगे कि फेमिनिज्म इज अ लिटरेरी, ठीक है, discourse to address the issues related to women, their movement for equal rights, their struggle to get, ठीक है, राइट ऑफ दी, ठीक है, पार्टिकुलर कंट्रोल दी, ठीक है, tyranny of motherhood and the gender, यानी कि इसमें कोई मिला के इसमें बताया गया है कि नारीवाद से जुड़ा क्वेश्चन है और बहुत ही महत्वपूर्ण है और आएगा परीक्षा में, ध्यान से इसको तैयार कर लेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो में क्वेश्चन आंसर दोनों इंक्लूडेड हैं, लेकिन हम आपको सिर्फ और सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट कराएँगे जो आपके एग्जाम के नज़रिए से महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस समय आप सभी को मालूम है परीक्षाएँ लगातार चल रही हैं तो ज़्यादा एक्सप्लेन करने का समय नहीं है। बाकी हमने एकदम सिंपल सी परिभाषा प्रस्तुत की है ताकि आप अच्छे से समझ सकें, ठीक है, ओके। पहला महत्वपूर्ण है। दूसरा क्वेश्चन जो कि हमेशा हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, इसको जरूर तैयार करके जाएगा, सोनेट से जुड़ा है, ठीक है, सोनेट से जुड़ा क्वेश्चन है, ये हमेशा परीक्षा में आता है और आएगा, आता रहेगा, तो इसका ध्यान से उत्तर आप लोग सुन लीजिए, ठीक है।
ठीक है, sonnets, write a brief note on the sonnet, मतलब कि आपको एक छोटी सी टिप्पणी लिखना है सोनेट। सोनेट आपको मालूम क्या है? सोनेट ये एक पोयम है, ठीक है, ये बहुत ही प्रसिद्ध पोयम है जो कि ये चौदह लाइन की पोयम है जिसका नाम है सोनेट, सोननेट, ठीक है, सोननेट, ओके। सोननेट जो है एक पोयम है जो कि चौदह ही लाइन की है और इसके जो राइटर हैं वो हैं विलियम शेक्सपियर जी, ठीक है। तो इन्हीं के द्वारा ये लिखा गया एक पोयम है जो कि चौदह लाइन का है, इसी के बारे में आपको इसमें लिखना है। काफ़ी हेल्पफुल और काफ़ी टॉप लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में कई बार आ चुका है और इस बार भी आएगा गारंटी के साथ। इस प्रश्न की तो हम गारंटी जरूर लेंगे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सोनेट एक पोयम है जो कि चौदह लाइन की, उसके राइटर विलियम शेक्सपियर है, ठीक है। अगर महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन कह रहा भैया कि write a note on the poetic drama of the, ठीक है, ट्वेंटी सेंचुरी, मतलब कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि ट्वेंटी सेंचुरी का मतलब हो जाता है बीसवीं सदी, ठीक है, या फिर बीसवीं शताब्दी आप लोग जो समझे, ठीक है, ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी सेंचुरी का मतलब होता है बीसवीं सदी से जुड़ा संबंधित एक क्वेश्चन है। कह रहा है कि बीसवीं सदी का अंग्रेजी साहित्य के बारे में आपको लिखना है, ठीक है, बीसवीं सदी की जो अंग्रेजी साहित्य थी उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करके लिखना है। काफ़ी हेल्पफुल, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और आने के पूरी एक्सपेक्टेशंस हैं, तो ध्यान रखेंगे, इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला कह रहा है कि write a note on comedy, यानी कि आपको जो कॉमेडी होती है, ठीक है, उस पर आप लोगों को क्या लिखना है, एक टिप्पणी लिखनी है, ठीक है, कॉमेडी जो आप लोग जनरली कॉमेडी जो जानते हैं, ठीक है, आप लोग कई बार परीक्षा में पूछा भी जा चुका और आप सभी के एग्जाम के लिए इस बार के महत्वपूर्ण है, तो इसका उत्तर भी तैयार कर लीजिएगा। नीचे उत्तर भी है, क्वेश्चन आंसर दोनों है, जैसे कि यहाँ पर क्यों लिखा तो क्वेश्चन है और ए एन एस लिखा तो आंसर है आपका पूरा। तो a comedy is a play with a happy ending, ठीक है, बबलिंग विथ, ठीक है, ह्यूमर लॉफर, ठीक है, सटायर एंड आयरनी, ठीक है। There are various type of comedies like a romantic comedy, comedy of manners and ठीक है, intrigues and comedy of humour. Those who contributed to this type of drama are Shakespeare, Ben Jonson, Congreve and, मतलब कि ये जो हैं ये इनके मतलब कि लेखक हैं, ठीक है, राइटर हैं कॉमेडी वाले, ठीक है। तो मतलब कि कॉमेडी भी बहुत सारी तरीके की होती है, आप सभी को मालूम है, अच्छी रोमांटिक कॉमेडी होती है और थोड़ा फनी वाली कॉमेडी होती है, ठीक है, बहुत सारी तरह की कॉमेडी होती है, उससे संबंधित क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिएगा, ठीक, कुल मिला के। अगला क्वेश्चन है कि write a note on Thomas Hardy as a regional novelist. तो आपको एक टिप्पणी लिखनी है किसके ऊपर, थॉमस हार्डी के ऊपर। किसके ऊपर लिखना, थॉमस हार्डी, जो कि एक प्रमुख राइटर हैं इंग्लिश के, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि आपको क्षेत्रीय उपन्यासकार थॉमस हार्डी पर एक टिप्पणी लिखनी है। क्षेत्रीय उपन्यास के रूप में, क्षेत्रीय उपन्यासकार के रूप में थॉमस हार्डी के ऊपर एक टिप्पणी लिखना है और महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तर आपके समक्ष नीचे प्रस्तुत है, कई बार परीक्षा में आ चुका है तो जरूर तैयार करके जाएं, हाई लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हु, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे कि हु इनिशिएटेड, ठीक है, initiated the theatre of the absurd and which dramatist were associated associated with it. ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो यहाँ पर थिएटर की बात हो रही है यानी कि रंगमंच, ठीक है, तो बेतुके, ठीक है, बेतुके रंगमंच की शुरुआत किसने की है और आ, कौन से घरेलू लोग इससे जुड़े हैं, ठीक है, वही कह रहा है कि ठीक है, dramatist were associated with it, यानी कि कौन से घरेलू लोग इससे जुड़े हुए हैं। और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं क्वेश्चन, तो ध्यान रखेंगे, तैयार कर लेंगे इसका उत्तर, आपके समस्त उत्तर भी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की name the leading psychological novelist of the post war period. Question कह रहा है कि एक समय था जब बहुत सारे युद्ध हुआ करते थे, ठीक है, यानी कि युद्धोत्तर काल के प्रमुख मनोवैज्ञानिक, साइकोलॉजिकल मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नॉवेलिस्ट्स, ठीक है, के नाम बताइए। यानी कि युद्धोत्तर काल के प्रमुख मनोवैज्ञानिक उपन्यासकारों के नाम बताना है और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। कई सारे यहाँ पर उनके उपन्यासकार के नाम उपलब्ध हैं, जैसे कि विलियम्स जेम्स हैं, जेम्स साइक्स हैं, ठीक है, डोरोथी हैं, रिचर्डसन हैं, बहुत सारे यहाँ पर कई प्रकार के यानी कि उपन्यास के नाम प्रस्तुत हैं जो कि आपको तैयार कर लेना, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन एग्जाम के लिए, तो जरूर तैयार करके जाएंगे। इस प्रश्न की हंड्रेड परसेंट उम्मीद है यानी, क्योंकि ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो हमारे मनोवैज्ञानिक, ठीक है, उपन्यासकार, उनके नाम लिखना, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि write a note on the problem play, ठीक है, तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि जो समस्याएं होती हैं, ठीक है, समस्याएं वाले नाटक, ठीक है, प्रॉब्लम प्ले मतलब कि समस्या वाले नाटक पर एक आप लोगों को, ठीक है, नोट लिखना, मतलब एक टिप्पणी लिखना है, ठीक है, समस्या नाटक पर, ठीक है। तो ये भी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, इसमें भी लिखना है कि द प्रॉब्लम प्ले, ठीक है, इज वन दी, ठीक है, रिप्रेजेंट, ठीक है, represents a problem social, political, domestic, economics, ठीक है, रेफियल, मॉरल और एजुकेशनल, बहुत सारे प्रकार के अलग-अलग समस्याएं होती हैं अलग-अलग क्षेत्रों में, उनके बारे में आपको एक थोड़ी टिप्पणी लिखनी है, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे इसको भी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि व्हाट इज, ध्यान से सुनेंगे, थोड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, कि what was the expressionism, expressionism about and who were its leading exponents. ये क्वेश्चन कह रहा है कि अभि अभिव्यक्तवाद किस बारे में था, मतलब कि एक अभिव्यक्त था वो किस चीज़ के बारे में था, जो आप लेसन पढ़ेंगे तो उसमें समझ में आएगा। तो अभि अभिव्यक्तवाद किस बारे में था और इसके जो प्रमुख प्रतिपादक थे या इसका जो नींव डालने वाले, उनका क्या नाम था, ठीक है, प्रमुख प्रतिपादक कौन थे, उनका नाम लिखना है, ठीक है। तो ये भी कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, इसको भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे कि ठीक है, इन द अर्ली सेंचुरी, ठीक है, twenty century expressionism was a style, ठीक है, style of painting in which the artist sought the express his emotional experience, ठीक है, rather ठीक है, impressions of the physically world world, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखें, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन कई बार आ चुका। आप, आपको हम सिर्फ क्वेश्चन सेलेक्ट करा रहे हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा कि who were the leading figures of the, ठीक है, लिटरेरी डिस्कोर्स कॉल्ड पोस्ट, ठीक है, कोलोनिज्म, ठीक है, कोलोनिज्म, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए, इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। ये सारे आपके अति लघु उत्तरीय में ज़्यादा पूछे जाएंगे और दीर्घ उत्तरीय में यानी कि जिसको लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन बोलते हैं उसमें कम पूछे जाते हैं, ठीक है। यानी कि इस क्वेश्चन का मतलब है कि इसका मतलब कि एक्सप्लेनेशन भी कर दे रहे हैं कि जो उत्तर उपनिवेशवाद कहे जाने वाले साहित्यिक विमर्श कौन है, उनके बारे में लिखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि व्हाट इज, ठीक है, व्हाट इज आ पिकेस, ठीक है, picaresque novel and who were the leading authors of this genre, ठीक है। तो ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको जरूर तैयार करके जाएंगे कि write a note on the romantic age, यानी कि जब एक रोमांटिक वाली उम्र होती है तो उसके बारे में आपको टिप्पणी लिखनी है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन एग्जाम के लिए, जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला है कि bring out Williams Wordsworth as a poet, बहुत ही टॉप लेवल के ये कवि हैं, बहुत ही टॉप लेवल के ये इंग्लिश साहित्यकार हैं, आपको जरूर तैयार करके जाना है इनके बारे में, पक्का प्रश्न फंसेगा। वर्ड्सवर्थ, विलियम्स वर्ड्सवर्थ एक प्रमुख राइटर और पोएट हैं जो कि आपको जरूर तैयार करके जाना है इनके बारे में, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हु वर दी, ठीक है, ठीक है, Georgian poet and what were their poetic themes, तो ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि who were the leading poet of the Victorian age, ये भी इंपॉर्टेंट है, कभी कदार आ जाता है तो ध्यान से इसको भी तैयार कर लेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट वाला इतना महत्वपूर्ण है, इसे आप इग्नोर भी कर सकते हैं। बाकी क्वेश्चन आंसर दोनों प्रस्तुत है, अगर आपके पास समय तो बेशक तैयार करके जाएं, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, इसको भी आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि what are the chief features of the Victorian age, ये महत्वपूर्ण है आपको कि एक चीफ मतलब कि मुख्य फीचर जो हो विक्टोरियन एज की आपको बताना है, क्या क्या विशेषताएं हैं मुख्य विक्टोरियन एज की उम्र की, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि write a note on the pre Raphaelite, ठीक है, Raphaelite poetry of the Victorian age, कभी कदार आता है, हमेशा नहीं आता, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हु आर द फोर, ठीक है, wheels of the English fiction, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, ठीक है। और who were who were the leading periodical essayist of the, ठीक है, न्यू क्लासिकल एज, ये इंपॉर्टेंट, इसको दो तैयार कर लेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि who were the leader of the anti, ठीक है, सेंटिमेंटल ड्रामा, ठीक है, इन दी एटीन्थ सेंचुरी, ठीक है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको ज़रूर ध्यान देंगे, ठीक है। अगला भी इतना महत्वपूर्ण नहीं, कभी कदार आता, हमेशा नहीं, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। बाकी which was the importance political events of the romantic age, top level का क्वेश्चन ये हमेशा परीक्षा में रिपीटेड है, याद रखेंगे, जरूर तैयार करेंगे, आपके एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हु वर दी, ठीक है, पियोनियरिंग, ठीक है, sonnet sonneters of the Elizabethan age, ये कभी कदार आता है, इसको इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है, बेशक। अगला क्वेश्चन कह रहा है who were the leading prose writers of the romantic, ये टॉप लेवल का क्वेश्चन है, उसमें से बहुत सारे यहाँ पर रोमांटिक राइटर हैं, यहाँ पर प्रस्तुत हैं, ध्यान से इसको पढ़ लेंगे, ठीक है। चार्ल्स लैम्स, विलियम हेजलिट, ठीक है, ये काफ़ी थॉमस डे क्वेंसेरी क्वेंसी, ठीक है, विलियम्स कोवेट, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, तैयार कर लेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया इंपॉर्टेंट पे ध्यान देंगे कि who were the leading novelist of the romantic, ठीक है, रिविवल, ठीक है, रिवीवल, और ये भी कभी कदार आ जाता, हमेशा नहीं आता, ठीक है। मैंने पिछले साल के मॉडल पेपर और क्वेश्चन से उठा के देखे तो कौन कौन से महत्वपूर्ण है वही मैं आपके समस्त अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ। Which year marks of the beginning of the romantics, ठीक है, revival in the nineteenth century, ये इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया which were the two gen, ठीक है, generation of the romantic poets, ये इंपॉर्टेंट, इसको जरूर तैयार करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया अगला प्रश्न है कि who is called the father of English fiction and why, मतलब कि इंग्लिश फिक्शन के पिता कौन है और है तो वो किस लिए हैं, इसका बारे में पूछ रहा है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण है, थॉम, ठीक है, थॉम जोन्स हैं, याद रखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, थॉम जोन्स हैं, बहुत टॉप लेवल क्वेश्चन है, ठीक है। अगला कह रहा है कि व्हाट वाज, ठीक है, टोटलेफ, ठीक है, Miscellany and who brought it out, ये इतना महत्वपूर्ण है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। अगला अगला इंपॉर्टेंट है कि write a note on the metaphysical poetry, ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान रखेंगे, ठीक, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण, इसको जरूर ध्यान देंगे कि write a note on the university wits, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि व्हाट वाज द, ठीक है, रिलीजियस रिफॉर्मेशन अबाउट, ये कभी कदार आ जाता है, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भैया what is the main message of the, ठीक है, ओडिपस रेक्स, ओडिपस रेक्स पे आपको क्या लिखना है, एक मैसेज बताना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोफोक्लेस, ठीक है, सोफोक्लेस जो है ना यही है राइटर, ठीक है, ओडिपस रेक्स के, ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि व्हाई डिड, ठीक है, Oedipus sleep with his mother, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ये एक स्टोरी है, एक ठीक है कहानी है जो कि आपके BA 5th Semester में इंक्लूडेड है, ठीक है, उसी से संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। ओडिपेक्स एक लेसन है, ठीक है, उसी से संबंधित क्वेश्चन आएंगे कई सारे, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद अगला प्रश्न है कि which was the first English comedy, यानी कि इंग्लिश की पहली कॉमेडी कौन थी, तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कौन सी है, ठीक है। The first complete English comedy was the roast, ठीक है, रोस्टर डोस्टर, ठीक है, रोस्टर डोस्टर, रिटर्न इन 1550 में लिखी गई थी, ठीक है, ठीक है, निकोलस उदल के द्वारा, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला क्वेश्चन है कि महत्वपूर्ण जो है कि which was the golden age of English literature, मतलब कि एक इंग्लिश साहित्यकार की एक अच्छी उम्र गोल्डन एज क्या है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है कि which was the first English tragedy, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम के लिए, ठीक है। अगला कि write a note on comedy, ये भी कई काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, आएगा ही आएगा गारंटी के साथ कि आपको एक टिप्पणी लिखनी कॉमेडी पर। अगला कि type of poetic elements use into an epic, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि write a note on the, ठीक है, ट्रेजी कॉमेडी, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, आएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और what start the, ठीक है, ट्रोजन वार, ये भी कभी कभार आ जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है जो कि लॉन्ग उत्तर यानी कि दीर्घ उत्तर लघु उत्तर में यह देखने को मिलेगा कि write a note on the, ठीक है, देम ऑफ ओडिपेक्स रेक्स, ये हेल्पफुल क्वेश्चन फिर जुड़ा आएगा ही आएगा, तय है, मेन कहानी यही है आपके BA 5th Semester के जो आपका इंग्लिश फ़र्स्ट पेपर है। तो इसी प्रकार के आपकी परीक्षा में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिलहाल ज़्यादा तो नहीं, मैं आपको कुछ ना कुछ इस वीडियो पे ज़रूर हेल्प मिलेगी। करीब करीब मेरी उम्मीद है जहाँ तक 20 से, ठीक है, पैंतीस नंबर तक की हेल्प आपको इस वीडियो से मिल जाएगी, ठीक है, मेरी जहाँ तक उम्मीद है। बाकी कम से कम इतना तो आपकी हेल्प ज़रूर होगी, बाकी और भी हो सकती है, वो तो डिपेंड करता है कि कौन-कौन क्वेश्चन आएंगे। और ये सारे के सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, ये पीडीएफ सहित आपको व्हाट्सएप पे, Telegram पे मिल जाएगा। जय हिंद।